मैंने कल रात को एक फॉरेन यूट्यूबर का इस टाइप से रैंकिंग वीडियो देखा। वो किसी और टॉपिक पे था, पर ये वाला रैंकिंग वीडियो देखने के बाद मुझे ये एहसास हुआ कि आखिर यार इस टाइप के वीडियोस मैंने कभी बनाया नहीं है। एंड इस टाइप के रैंकिंग वीडियोस का आइडिया मुझे बहुत ज़्यादा यूनिक लगा। तो उसके बाद मैंने सोचा कि क्यों ना इस टाइप के वीडियोस one piece पे भी बनाया जाए, और इसी वजह से मैं तुम्हारे लिए लेकर के आया हूँ one piece Villains की रैंकिंग। और देखो ये part-1 है, अगर part-1 पे अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है तो मैं पार्ट-2 भी लेकर के आऊंगा। यहाँ पर हम विलन्स को रैंक करेंगे, तो देखो कौन कौन से कैरेक्टर्स होने वाले हैं, I mean कौन कौन से विलन्स होने वाले हैं one piece के, वो सब पहले जान लो। Blackbeard, Crocodile, Doflamingo, Kaido, Big Mom, Rob Lucci, Magellan, Orochi, Hody Jones, Morgan and Arlong. और पार्ट-2 में हम बाकी के विलन्स को भी करेंगे, लेकिन अगर इस वीडियो में अच्छा रिस्पॉन्स आता है तो मैं इस टाइप के और भी टाइप के, मतलब और भी कैटेगरी वाले वीडियोस बनाऊंगा, चाहे वो कोई भी टॉपिक पे हो। तो चलो मेन मुद्दे पे आते हैं। अब देखो मैं कैरेक्टर्स को किस हिसाब से लूंगा। जो कैरेक्टर्स आर्क वाइज इंट्रोड्यूस हुए थे, जो कैरेक्टर पहले इंट्रोड्यूस हुआ था उसको हम पहले लेंगे, उसके बाद बाकी के कैरेक्टर को लेंगे। तो सबसे पहला जो बंदा आता है वो है मॉर्गन। ये पेपर वाला मॉर्गन नहीं, ये वाला मॉर्गन। अब देखो ये शायद एपिसोड 2 या 3 में इंट्रोड्यूस हुआ था, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, लेकिन हाँ ये zoro जब इंट्रोड्यूस हुआ था उसी टाइम पे ये बंदा भी इंट्रोड्यूस हुआ था। और इसके कर्म क्या है भाई, इसको कोई one piece मैन पसंद नहीं करता। ये अपनी खुद की मूर्ति बनवाना चाहता था और उसको खड़ा करवा रहा था, लेकिन कुछ नहीं होता है, कुछ बिगड़ नहीं पाता है। प्लस इसका बेटा अभी तो करंटली सुधर गया है हेलमेपो, लेकिन उस टाइम पे एक नंबर का चूतिया था। वैसे ये बंदा देख के खतरनाक लग रहा था, लेकिन one piece का एनिमेशन जो है थोड़ा कार्टूनिस्ट टाइप का है एंड ओल्ड एनिमेशन में इतना ज़्यादा बैडएस नहीं लगता। I hope कि लाइव एक्शन में ये बैडएस लगे, बट फिलहाल के लिए इस बंदे को हम रखते हैं सबसे नीचे पाताल में ई टीयर पे। नेक्स्ट जो बंदा आता है वो है आरलॉन्ग पार्क से आरलॉन्ग। अब देखो यार ये वो बंदा है ना जिसने हमारी प्यारी नामी को रुलाया था। वो बात अलग है नामी बहुत ज़्यादा इरिटेट करती है, लेकिन यार मैं एमिली रूड को रोता हुआ नहीं देखना चाहता, लेकिन ये रुलाएगा उसको। वैसे लाइव एक्शन में कौन बन रहा है ये बंदा, देखते हैं वीएफएक्स और सीजीआई से क्या काम बनता है और कैसा बनता है वो देखा जाएगा। I hope कि अच्छा आरलॉन्ग बने, बट जो कुछ भी हो लूफी इसकी बजाएगा। वैसे हम इसको रैंक कर रहे थे, इस बंदे ने क्या क्या कर्म किया है चलो आओ देखते हैं। पहली बात, ये नामी को अपने फायदे के लिए यूज कर रहा था, बहुत बढ़िया बात है, बचपन से उसको परेशान कर रहा था। उसके अलावा इसने नामी की मॉम को भी मारा था। वैसे नामी की वो ओरिजिनल मदर नहीं थी, लेकिन जो भी हो यार, उसने नामी को एक अच्छी माँ की तरह ख्याल रखा था और उसको इसने मार दिया था। और सच कहूँ तो आरलोंग पार्क वो एक ऐसा आर्क है ना जिसे देखने के बाद मैंने one piece को कंटिन्यू रखा था। तो ये बंदा उस आर्क का एज ए विलन बहुत अच्छा है। प्लस इस बंदे ने पूरे के पूरे विलेज पे कब्जा कर रखा था और लूफी जब आता है भाई लूफी इसकी बजा डालता है। वैसे ये बंदा ज़्यादा कुछ स्ट्रांग तो नहीं था, लेकिन कमीना एक नंबर का था। तो क्या मैं इसको एस टीयर दे सकता हूँ? मुझे नहीं लगता ये एस ए या बी में खड़ा होता है, because ये कमीना है। इसने विलेज पे कब्जा किया था, लेकिन ये ईस्ट ब्लू का विलन है, प्लस ये ज़्यादा स्ट्रांग भी नहीं है, और हाँ एक नंबर का ढक्कन भी मुझे लगता है। वैसे क्या इस बंदे को ढक्कन कहना सही रहेगा? मुझे मेरे सब शायद वापस लेने पड़ेंगे, because इसने बहुत अच्छा प्लान बनाया था। जब भी नामी मतलब 100 मिलियन बैरिस लेकर के आएगी, सभी के सभी चुरा लो और फिर से उसको दोबारा काम पे लगवा दो। ऐसा प्लान तो बढ़िया ही किया था, लेकिन इसकी हरकतें मुझे ज़्यादा कुछ पसंद है नहीं। और देखो अगर मोस्ट हेटेड कैरेक्टर की लिस्ट बनाता तो ये शायद ए टीयर पे जगह बनाता, लेकिन ये विलन्स की लिस्ट है। वैसे विलन भी अच्छा था, पर मैं इसको देना चाहूँगा सी टीयर पे। नेक्स्ट बंदा जो आता है वो है क्रोकोडाइल। देखो यार ये बंदा ना पूरा का पूरा मास्टरमाइंड है। one piece के मोस्ट इंटेलिजेंट कैरेक्टर्स में से एक में आता है। भाई इसने अभी जो करंटली क्या काम किया भाई, हॉकाई को अपनी टीम में मिला लिया। बग्गी का बात छोड़ दो यार, बग्गी वो लेजेंडरी बंदा है, वो जब चाहे तब वो ईमू को जाके टपका सकता है। फाइव एल्डर्स उसके पैर धो के पीते हैं यार, तो इस बंदे को छोड़ दो। हाँ क्रोकोडाइल ने लॉर्ड बग्गी सामा को भी अपने साथ रखा है, वो बात अलग है, लेकिन मास्टरमाइंड तो है ये यार। वैसे इसने अपने अकेले दम पे जिस तरीके से प्लान सेटअप किया था, पूरा का पूरा यार सिविल वॉर छिड़वाने वाला था एलाबास्टा के अंदर। प्लस अगर वहां पर लूफी नहीं जाता और वो सारे कांड नहीं होते तो आज के टाइम पे एलाबास्टा का राजा ये बना हुआ रहता। और अभी करंटली यार क्या किया है पता ही है। वैसे लूफी का इसके खिलाफ जीतना वो थोड़ा अजीब लगेगा, because यार ये एक लोगिया डेविल फ्रूट यूजर है और इसको लूफी ने विदाउट हाकी हराया था। बट हाँ पानी इसकी कमजोरी है तो हम क्या कर सकते हैं। तो हराया तो था बट बिना पानी के या बिना हाकी के ये बंदा रेगिस्तान में बहुत ज़्यादा खतरनाक बनता है। हाँ वो बात अलग है, ये वाइट बियर्ड से भिड़ना पसंद करता है, लेकिन वाइट बियर्ड यार लेजेंड इसको फाड़ देगा। पर हम विलन की बात कर रहे हैं, ये बंदा इंटेलिजेंट है, स्ट्रांग भी है, स्मार्ट भी है और बहुत आगे की सोचता है, बहुत ही ज़्यादा कमीना भी है। मैं इसको एस टीयर पे रखना चाहूंगा। नेक्स्ट रॉब लूची। सच कहूं तो रॉब लूची एक मशीन है, एक किलिंग मशीन, और ये वो बंदा है ना जिस पे तुम ट्रस्ट नहीं करना चाहोगे। अगर ये बंदा तुम्हें आकर के बोले कि मुझे तुम्हारे साथ मिलवा लो, मैं तुम्हारा साथ दूंगा, तो ये मत सोच लेना कि ये हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा। मौका देख के ये छक्का मारने वाले बंदों में से है, ये कभी भी तुमको धोखा दे सकता है। वैसे करंटली अभी मांगा चैप्टर्स में ये लूफी के साथ मिल तो गया, लेकिन मुझे पूरा यकीन है ये जल्दी पलट जाएगा। बट जो कुछ भी हो, ये जो बंदा है भाई फिलहाल के टाइम पे सीपी जीरो है, लेकिन ये वाटर सेवन में तबाही मचा चुका है। एंड इस लॉबी आर्क में one of the best fight इसने दिया था। वैसे मैं इस बंदे को ज्यादा हेट करता हूं एंड इस लॉबी आर्क में, क्योंकि इसने हमारी प्यारी रॉबिन को बहुत सताया, बट रॉब लूची भी कम नहीं है। एंड देखो लूफी का रॉबिन को छुड़ाने के बीच में ये रॉब लूची, ये जो बंदा है ना, ये बहुत बड़ा थ्रेट था। इसको लूफी ने हराया। वैसे लूफी के पसीने छूट गए थे, पर जो कुछ भी हो अभी पावर लेवल में जमीन आसमान का फर्क है, लेकिन ये बंदा काफी ज्यादा स्ट्रांग है। बोला था ना शुरू में ये किलिंग मशीन है, बहुत ज्यादा खतरनाक है। पर क्या ये परफेक्ट विलन है? मैं नहीं कहूंगा परफेक्ट विलन है, बिकॉज भले ये तुमको किलिंग मशीन लगे, बहुत ज्यादा खतरनाक लगे, अगर किसी को मारना है तो तुम इसको हायर कर सकते हो, बट जो एस टीयर पे परफेक्ट विलन्स है ना भाई, कमीना पंती वाला, उस पे ये जगह नहीं बनाता। इसको मैं ए टीयर पे देता हूँ। ओके, तो नेक्स्ट आता है मैजिलिन, एक ऐसा बंदा ना जो बहुत ज्यादा खतरनाक है। ये वो बंदा जिसे लूफी ने अभी तक हराया नहीं है, एंड इस बंदे ने भाई इम्पेल डाउन आर्क में पूरे ब्लैक बियर्ड समेत पूरे क्रू की मार रखी थी। भाई ये बंदा बहुत ज्यादा खतरनाक है और इसका जो पावर है ना वो मुझे बहुत ज्यादा खतरनाक लगता है, तो इस वजह से मैं इसको जो है ए टीयर पे रखता हूँ। नेक्स्ट होडी जोन्स, भाई हमारे फिशमैन आइलैंड आर्क का विलन। वैसे तो देखो ये बंदा आगे जाके कोई काम नहीं आया, इसका पास्ट मुझे सही लगा और इसने हमारी प्रिंसेस शिराहोशी की मदर को टपकाया था। पर एक बात बताओ, क्या इस बंदे का कुछ काम था? अगर ये बंदा फ्यूचर में दिखता है ना तो भी किसी काम का नहीं है। ये उन कैरेक्टर्स में से है जो सिर्फ एक आर्क के लिए आते हैं, आगे जाके उनका काम नहीं है। एंड देखो विलन के तौर पे फिशमैन आइलैंड आर्क को इसने थोड़ा बहुत ही इंटरेस्टिंग किया था और इसने ज़्यादा कुछ नहीं उखाड़ा था, तो मैं इस बंदे को यार ज़्यादा तारीफ नहीं करूंगा, उल्टा बुराई करने बोलो तो कुछ ज़्यादा ही कर दूंगा, क्योंकि ना ही ये ज़्यादा स्ट्रांग था। और हमें पता है यार स्ट्रॉ हैट के बाकी के जो मेंबर्स थे ना, लाइक सांजी, zoro, Luffy, Luffy ने ही हराया था, लेकिन सांजी या zoro को भी मारने बोलो ना ये जाके मार देते भाई, जिनबे तक इसको कूट देता मुझे जहां तक लगता है। तो मैं नहीं मानता यार ये कोई ढंग का विलन था, लेकिन इसने बस एक ढंग का काम किया था, मतलब विलन वाला काम किया था कि इसने शिराहोशी की माँ को मारा था।
और बाकी जितने भी किए थे मुझे वो सब के सब चुतियाब लगते हैं, मुझे ज़्यादा कुछ थ्रेड नहीं लग रहा था। और इसी वजह से अगर कोई विलन यार खतरनाक नहीं लगता किसी आर्क में तो ये किसी काम का नहीं होता। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है और ये मेरा पर्सनल लिस्ट है, तो इस वजह से मैं इसको दूंगा पाताल से थोड़ा ऊपर, आई मीन ई टीयर से थोड़ा सा ऊपर, बिकॉज मॉर्गन जितना तो ये वेस्ट नहीं है, क्योंकि इसने शिराहोशी की माँ को टपकाया था, तो इसको देते हैं डी टीयर पे। नेक्स्ट आती है बुढ़िया, आई मीन बिग मॉम। ये one piece की स्ट्रॉन्गेस्ट फीमेल कैरेक्टर है और ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। इसके हस्बैंड भी बहुत ज़्यादा है एंड बच्चे भी बहुत ज़्यादा है। लेकिन एक बात बताओ यार, क्या इसने परफेक्ट विलन जैसा कुछ काम किया है? स्ट्रांग होने से कोई विलन नहीं बन जाता है। ये मुझे किसी भी एंगल से एक विलन की तरह नहीं लगती है। ये गोल मटोल बुढ़िया भले ही मैं जितना भी कह लूं, लेकिन ओडा ने इसको ज़्यादा ध्यान नहीं दिया है। चाहे वानो कुनी आर्क में जिस तरीके से ये हारी थी लॉ एंड किड से, वो थोड़ा फैंस डिसअपॉइंट हुए थे, मैं भी थोड़ा बहुत डिसअपॉइंट हो गया था, बिकॉज इसका पावर काफी ज्यादा कूल दिखा था, इसका डेविल फ्रूट अवेकनिंग जिस तरीके से ये सोल खाने के बाद जो जलवा दिखाई थी बहुत ज्यादा खतरनाक लग रहा था। ये इतना ज्यादा स्ट्रांग है कि भाई पेज वन को वन शॉट कर दी थी, एक मुक्का मारी थी और वो उठा नहीं। लेकिन जो कुछ भी हो, ओडा ने इसको एक साइड विलन की तरह रखा है, कभी भी मेन विलन की तरह किसी आर्क का रखा ही नहीं। एक बात बताओ, होल केक आइलैंड आर्क जहां पे सांजी का पास्ट दिखा, अगर वहां पर काटाकुरी जैसा बंदा नहीं होता, अगर काटाकुरी वर्सेस लूफी नहीं होता तो वो आर्क काफी ज्यादा पकाऊ लगता। भले ही सांजी का पास्ट दिखता, सांजी का फैमिली बैकग्राउंड पता चलता, लेकिन फिर भी ना वो आर्क इतना ज्यादा इंटरेस्टिंग नहीं लगता। और सच कहूं, बिग मॉम एक ऐसा कैरेक्टर है ना, उसका हवा काफी ज्यादा मचा के रखा, लेकिन आगे जाके कुछ नहीं निकला। और इसी वजह से मैं इसको एक परफेक्ट विलन टाइप नहीं मानता हूं, लेकिन ये खतरनाक जरूर है। और इसी वजह से मैं इस बुढ़िया को देना चाहूंगा बी टीयर। वैसे देखो, मुझे नहीं लगता कि बुढ़िया मरी है, वो रिटर्न करेगी, मुझे पूरा यकीन है। चलो नेक्स्ट आते हैं ओरुची। भाई इस बंदे के बारे में क्या कहूं, देखो ये वानो कुनी आर्क का एक विलन में से एक था। एंड देखो ये वो बंदा है ना जिसे तुम बिल्कुल पसंद नहीं करोगे। इस बंदे ने ऐसी ऐसी हरकतें की हैं, क्या ही कहूं। पहली बात, पूरा पूरा हवसी है। और एक बात मैं तुमको बताना चाहता हूं, अगर तुम इस बंदे को हेट नहीं करते हो ना, एक टाइम पे ना तुम सोचो, one piece मांगा सोनन नहीं होकर के सेनन होती, तो फिर पता है ये बंदा ना हमारी जो प्रिंसेस हियोरी है उसके साथ ऐसे ऐसे कांड करता हुआ नजर आता जिसे तुम सोच भी नहीं सकते हो। वैसे इस बंदे को मैं बहुत ऊपर रख सकता था बिकॉज इसने विलन के नाम पे बहुत सारे कांड कर रखे हैं एंड ये बहुत कमीना है, इस पे तुम भरोसा जरा भी नहीं कर सकते हो। इसने ओडेन का पूरा भाई गद्दी छीन लिया, बहुत सारे कांड कर दिए। लेकिन एक बात बताओ, अगर काइडो का सर इसके ऊपर से हटा दो फिर ये बंदा क्या बचता है? कुछ नहीं बचता है। वो तो शुक्र है काइडो का क्रू साथ में था, इस वजह से ये 20 साल तक राज कर पाया, वरना कुछ नहीं कर पाता। और हाँ, इसको बहुत ज़्यादा काटा गया, उसके बाद जा करके मरा, लेकिन ये सबसे हेटेड कैरेक्टर्स में से एक है। बट मैं इसको एक परफेक्ट विलन नहीं मान सकता, इस वजह से ये जाता है आरलोंग के साथ सी टीयर पे। नेक्स्ट काइडो। अगर तुम्हें मैं एक सवाल पूछूं, मुझे एक ऐसे विलन का नाम बताओ जिसे तुम नफरत ना करो, उल्टा उसकी पावर देख के तुम्हारी फट जाए, तो वो बंदा और कोई नहीं, वो स्ट्रॉन्गेस्ट क्रिएचर अलाइव काइडो ही होगा। बिकॉज इस बंदे का ना सीधा मानना है, जो ज्यादा पावरफुल होगा वही राज करेगा। भाई अगर तुम्हें इस बंदे को गलत प्रूव करना है, सीधी बात है, इसको हराओ, वरना फिर ये तुम्हारी कुछ नहीं सुनेगा, मार के सीधा जेल में डालेगा और ये तुम्हारा विल तोड़ करके अपने क्रू में मिला लेगा। वैसे ये जो बंदा है काफी ज्यादा स्ट्रांग है, इसने ओडेन को भी मारा है। वैसे ओडेन वर्सेस काइडो का फाइट होता तो कौन जीतता, ऐसे ईमानदारी से जाए तो वो अलग बात है, लेकिन हाँ काइडो हमेशा स्ट्रॉन्गेस्ट ओपोनेंट की तलाश में रहता है और ये बचपन से ही काफी ज्यादा स्ट्रांग था। वैसे मैं काइडो के कैरेक्टर को लेकर कभी वीडियो बना के डिटेल में समझाऊंगा, लेकिन ये भी लूफी से हार गया। पर क्या ये परफेक्ट विलन है? एक तरह से नहीं कह सकते हैं, क्योंकि ये बंदा का जो सोच था ना भाई, ये भी सेलेस्टियल ड्रैगन को काफी ज्यादा नफरत करता है, इसको भी स्लेवरी ज्यादा पसंद नहीं है, लेकिन इसका एक मानना है कि जो ज्यादा पावरफुल होगा वही राज करेगा और उसके नीचे वीक वाला रैंकिंग चलेगा, मतलब पावरफुल से नीचे उससे कमजोर, फिर उससे कमजोर। तो सिंपल है, काइडो को अगर तुमको गलत साबित करना है भाई खुद स्ट्रांग बनो, इसको हराओ। और वैसे तो ये बंदा काफी ज्यादा स्ट्रांग है। एंड देखो यार, इस बंदे का पहला टारगेट किसी भी ओपोनेंट को मारना नहीं रहता है, ये बंदा बस सामने वाले के विल को तोड़ता है और उसको अपने साथ मिलाना चाहता है और ये सबसे बड़ी वॉर चाहता है। तो इस वजह से हम इसको जो है ना एस टीयर तो नहीं दे सकते हैं। एस टीयर होता अगर ये सबको यार अपने जितने भी दुश्मन है ना उन सबको मारता फिरता, दया धर्म जरा भी नहीं दिखाता। वैसे पत्थर दिल बाप तो है, तो इस वजह से मैं इसको एस टीयर तो नहीं दूंगा, लेकिन उससे नीचे थोड़ा दूंगा, ए टीयर। वैसे मैं ना अभी एक बात नोटिस कर रहा हूँ, मैं जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था मैं एक बंदे को इंक्लूड करना भूल गया, क्योंकि मैंने कहा था आर्क वाइज होंगे, जो वाला आर्क पहले आया था उसके बाद वाले आर्क से मतलब हम कैरेक्टर्स को उठाएंगे, लेकिन मैं डोफ्लामिंगो को लेना भूल गया। तो ठीक है, डोफ्लामिंगो को भी ले लेते हैं। देखो डोफ्लामिंगो सच कहूं एक परफेक्ट एग्जाम्पल है एक विलन का। भाई ये बंदा ना एक नंबर का कमीना है, इसके अंदर जरा भी इसके दिल में ना दया धर्म ये सारी चीजें नहीं है।
वो किसी भी वक्त तुम्हें धोखा दे सकता है। और हाँ, अगर ये हार रहा होगा ना या फिर मर रहा होगा ना, तो ये साथ में किसी ना किसी को लेके जरूर डूबेगा, या फिर अगर इसका बस चले ये सबको ले डूबेगा। वैसे ये बंदा बहुत ज़्यादा खतरनाक है, इसने अपने बड़े भाई, अपने बाप, पूरे खानदान को नहीं छोड़ा। अपने मंसूबों पर कामयाब होने के लिए ये किसी भी हद तक जा सकता है। ये बंदा डिजर्व करता है एस टीयर, और अगर एस टीयर से भी ऊपर वाला अगर कोई लिस्ट रहता ना, मैं इसको एस टीयर से ऊपर भी दे देता। ये एक परफेक्ट एग्जाम्पल है एक विलन का। वैसे फाइनल कैरेक्टर की बात करते हैं, one piece का मोस्ट हेटेड कैरेक्टर में से एक, वो कोई और नहीं, वो है ब्लैक बियर्ड। भाई इसने एस को पकड़वाया, एस इसी की वजह से मरा, इसने अपने ही बाप को मारा। वैसे वो बाप उसका असली बाप नहीं था, लेकिन भाई तुम सोचो, white beard the legendary father, भाई वो एस के लिए पूरे मरीन फोर्ड में लड़ गया, इसने उसको मारा है, वो भी किस लिए, डेविल फ्रूट चाहिए था। और अभी करंटली बोआ के पीछे गया था, फिलहाल वो लॉ के पीछे है, साथ ही साथ एग हेड में अपने शिप भेज चुका है, और अभी करंटली आने वाले टाइम पे वो one of the strongest villains में से एक होगा। वैसे वो स्ट्रॉन्गेस्ट कैरेक्टर्स में से तो एक है ही, लेकिन one of the strongest villains में से भी एक होने वाला है, और सबसे खतरनाक विलन्स में से एक होने वाला है। सच कहूं तो रॉक्स के मंसूबों पे चलता है, तो हाँ ये बंदा जो है one of the best villains में से एक बन सकता है। वैसे अभी के टाइम पे ऐसी हरकतें की हैं कि ये भी एस टीयर पे जगह बनाता है। वैसे इसी के साथ हमारा लिस्ट खत्म होता है, और तुम सबका क्या मानना है इस लिस्ट से रिलेटेड वो कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलना। साथ ही साथ अगर तुम इस टाइप के वीडियोस देखना चाहते हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में राय देना मत भूलना, चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलना, एंड हाँ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।